तुलसी के पत्ते एक आयरवेदिक औशिती है जो हमें कई बीमारियों से बचाते है इसलिए अगर आप गर्भवती हैं तो भी आप तुलसी के पत्तों का सेवन करके अपने स्वास्ते को अच्छा बना सकते हैं तो आईए बिना किसी देर कि आज जानते हैं तुलसी के पत्तों का सेवन गर्भवस्ता के दोरान करने से हमें क्या फायदे होते हैं तुलसी के पत्तों का सेवन रोजाना करना चाहिए ताकि आपके शरीर के अंदर खून की कमी बिल्कुल ना हो टिप नमबर टू, ग्रुण के अच्छे विकास के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है तुलसी, तुलसी के अंदर कई ऐसे तद्वो होते हैं जो गर्ण में पल रहे शिशु के विकास के लिए बहुत ही अच्छी होते हैं, तुलसी के अंदर विटिमिन एप आया जाता है जो गर्मे पर रहे शिशु के तंत्र का तंत्र को मस्बूत करने के लिए और विकासित करने के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है तुलसी के अंदर मैगनीशिम की मातरा काफी अच्छी होती है जो गर्वती महिला के धारन करने पर शिशू की हट्टियों को और भी ज़्यादा विक्सित करती है तुलसी के अंदर मैगनीज की मात्रा भी होती है जो महिला को तनाव ग्रस्त होने से बचाती है तुलसी के अंदर इतने तत्वों होते हैं जो गर्बवस्ता के दौरान बहुत ही ज्यादा जरूरी है जिसकी वज़े से शुशु भी अच्छी तरीके से विक्सित होता है और डिलिवरी के टाइम पर कोई भी विकार नहीं आता टेप नमबर 5 है एनीमिया से दूर करने के लिए गर्बवस्ता के दौरान महिला की शरीर के अंदर भरपूर खोन होना चाहिए अगर खोन की अपूर्ती पूरी नहीं होती है तो उसकी वज़े से डिलिवरी में काफी प्रॉब्रम्स आती है आप एनीमिया का शिकार भी हो सकती है इसलिए रोजाना आपको तुलसी का सेवन जरूर करना चाहिए ऐसा करने से आपको तनाम मुक्त होने से तुलसी बचाएगी साथी साथ आपके शरीर के अंदर लाग रखत कोशिकाओं का बढ़ना भी शुरू हो जाएगा देखा आपने किस तरीके से तुलसी गर्ववस्ता से धारन करी हुई महिलाओं के लिए और भी ज्यादा गुंकारी है इन सारे टिप्स को आजमाईए और अपने व्यूस को हमारे साथ शेर करिए मेरी ब्यूटी और हेलसी रिलेटिब वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजे